पिघ्णा हर्ता श्री गनेशा श्री कनेशा हमने यदि यग्य में बाधा डाली तो गुरु शुक्राचारी का ध्यान आक्रिष्ट होगा और वो उस विद्न को दूर करने का कोई उपाय सोच लेंगे किन्तु हम उसके पूर्णोने में विलंब तो अवश उत्पन करवा सकते हैं यह हमें सेवकों के वाप पहुचने से पूर्वी उस थान पर पहुचना होगा जहां हवन सामगरी और गृत का भंडार है चलिए मुशक जी जिस और वो सेवक जा रहे हैं भंडार क्रेवी अवश उसी और होगा हौँ नपाईं नमो नंबों मों मों स्वाहर थी हौँ तो सुरंग में है हवन सामगरी मुझे ततकाल कोई उपाई करना होगा ताकि असूर सैनिक वहां तक पहुँच ही ना सके हाँ ये उपाई तो अच्छा है सुन जी फ्वििधू से ने connectivity आपिनो गुटों जयादः निन जी나हाँ श्रकाए तौ में ःचिसा पहो जीन आप बहुआ है अरी या वायुच घा कहा है तंपन आप ओओ नमामि देवा नमामि देवा जैगा दिन आज हना चन नमामि देवा श्रका आधन देवाñताए मुशक जी अब हमें जो करना है उसके लिए थोड़ा समय मिल गया मुशक जी शीक्र चलिया भंडार के भीतर प्रभु यहां हवन सामगरी और गृत्तो इतनी अधीक मात्रा में है हाँ जितना बड़ा शड्यंद्र तैयारी भी उतनी ही विशाल है किन्तु अब समय आ गया है विग्न करता की रूप में विग्न डालने का मुशक जी वे असुर सीवक यहां पहुचें उसके पूर्व इस सामगरी और गृत को समाप्त करना होगा हमें हाँ प्रभू मुशक जी आप सामगरी नश्ट कीजिए मैं गृत का उपाई करता हूँ आहां प्रभू आरंब करते हैं हवन की ये जो शुक्राचार आयोजित जिससे हो देव नश्ट जग का हो आहित विखन करता की भूमिका गजानन निभाए सामगरी यग्य की सब मुस संग खाई जैदरीश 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 देवा मता चाहती पारवद्नी तिका आहां देवा शीक्रता करो गुरुदे प्रतिक्षा कर रहे हैं शीक्र चलो हाहा मुशक जी सारी सामगरी रश्ट कर देजिए असुरों के कुरूद शुक्राचार्यों को प्रतिक्षा कराना उचित नहीं है आगे बढ़ो शीक्रता कीजिए मुशक जी असुर सेवक किसी भी छण यहां पहुँच जाएंगे यह क्या हो गया सारी सामगरी और धित कहां लुक्त हो गये गुरू शुक्राचार्यों को ज्याद हुआ तो उनका क्रोध हमें बास में कर देगा किन्तु किस ने किया ये दुष साहस गया कहां ये तो अच्छा हुआ प्रभू यहां उन सेवकों ने मंडार में प्रवेश्ट किया और वहां हम निकल गये अब तो वो इसी विचार में होंगे कि सामगरी और गृत को किस ने नश्ट किया हां मुशक जी तो आईए मुशक जी हम असरों के इस अधर्म कार्य में थोड़ा और विग्नुत्पन कर देते हैं माँ प्रभू क्यों नहीं अब ये कवच गुफा में समाहित होने वाले तत्वों की शक्तियों को रोकेगी आगे बढ़े मुशक जी श्री गणेशा श्री गणेशा श्री गणेशा प्रूइन नहरता श्री गणेशा अधीत होता है पत्म पूझे श्री गणेश अपने प्रयास में सफल हुए हमारी उर्जा लौट रही है हां देवराज अधीत होता है कि कोई मेरे कारे में विग्न डालने का प्रयत्न कर रहा है अन्यथा अन्यथा मेरे कारे की कतिकम कैसे हो रही है अम्ब्रिम्ब्रम प्रिम्द्रम स्वाहा नहीं हवन सामग्रे समाप्त नहीं हो सकती मैंने अपने सिवकों को सामग्री और ख्रित लाने के लिए बेजा था इतना विलम्द क्यों कर रहे हैं वो अभी तक सभी स्तंबित हैं मैं पुना अपने स्थान पर बैठ जाता हूं और इंकर स्तंबन तोड़ता हूं क्या हुआ आप रुप जों गए लड़ों खिलाए ना जी महादेव पुत्र मैं वोई करने का प्रैत्न कर रहा था आप बस परियाप्त है क्या प्रभू हम तो आपको लड़ू खिलाई ना सके आपका तो एक ही लड़ू में उदर भर गया इसका कारण भी आप कुछी समय में जान जाएंगे जब आपको ग्यात होगा कि आज कितने घृत का पान किया है मैंने रुकिए आप दोनों अपने हिर्दे को छोटा मत कीजिए जो लड़ू तारकाक श्री ने मुझे खिलाया वो आप सबकी इतने श्रद्धा और भक्ती से पून था कि उसी से मेरा उदर भर गया आप इन शेश लड़ूं को त्रेपूर में प्रसाद की रूप में बटवा दीजिएगा जैसी आपकी आजयतों अब आप मुझे अनुमती देजिए इसनी शीवा तो भी क्या है आपकी सेवा का हमें थोड़ा और अवसर दीजिए वो अवसर शीग्र प्राप्त होगा आपको किन्तु अभी तो मुझे जाकर पिता श्री को आपकी भक्ती और सेवा से अफगत कराना चाहिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद कि आपके माध्यम से हमारी प्रार्टना स्वे माधेव तक पहुंच जाएगी आई हमें अपने सानिर्जिक का सौफा के प्रदान करने के लिए शत-शत नमन प्रभू कि माधेव पुत्र का अचानक यहां पर आगमन और उतनी ही शीगरता से प्रस्तान क्यों? संभव है भ्राताओं ये उन दुष्ट दियताओं का कोई छल हो राताश्रे कहीं यहां आकर हमारा उद्देश्य तो ग्यात नहीं कर लिया महादेव पुत्र ने तुम दोनों शीगर जाओ और जाकर देखो क्या चार शुक्रचारे का कारे सुचारू रूप से चल रहा है या नहीं अब हमारे वास्तविक प्रयोजन में और विलंब नहीं होना चाहिए प्रणाम पिताश्री प्रणाम मा पिताश्री त्रिपूर में आपके भक्तों से मेरी भेट हुई और और मुझे विश्वास है कि तुमने वहाँ कुछ भी अनुचित नहीं पाया पिताश्री को केवल बोल कर नहीं किसी अन्य प्रकार से समझाना होगा कि त्रिपूरा सुर्गी वास्तिविकता क्या है और वहाँ क्या चल रहा है किन्तु कैसे मिल गई युक्ति अवश्री पिताश्री आपका विश्वास उचित है अनुचित का तो लेश मात्र भी नहीं था वहाँ किन्तु मैं आपको कुछ और भी दिखाना चाहता हूं पिताश्री मा मेरे साथ आए ना हुआ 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 है कितना कोमलत कितना सुन्दर स्वर है इस कोयल का हा मा किन्तु अपने मदूर स्वर से सबका मन मुहने वाली इस कोयल के पंजे पर भी एक दिश्टी डाल कर देखिए कभी कभी कोमलत के पीछ अपनी कुरूरता चिपाने वाले अपने उपर और अवित्रता और धार्मिकता का धोंग रश्टे हैं मीठी वानी बोलते हैं किन्तु उनके भीतर कुटीलता चिपी होती है हमें कोयल के निकट लाने कर तुमारा आश्यवय मैं समझ क्या भूत्र कि इस कोयल के समान तृपुरा सुर भी तोहरा चरित रखते हैं हा पिताश्री तृपुरा सुर आपकी भकति अवश्चे करते हैं किंटू उनकी भकति के पीछे इश्वर की प्रति समर्पण का भाव नहीं अपीतु इश्वर से निरेंतर कुछ प्राप्ती की लालसा है पिताश्री वो दिवस रातरि आपकी पूजा करते हैं आप उनका वद ना करें ब्रह्मदेव को तपस्या से प्रसंद कर उन्होंने त्रिपूर वर्दान में मांगा जहां देवता भी अनुमती के बिना प्रवेश ना कर सकें जिसका लाब उठाकर वो वहां देवताओं महाभूतों और त्रिपूर के अंशों से ऐसी अपराजय से ना उत्पर्ण कर रहे हैं जिसे तब तक नष्ट नहीं किया जा सकता जब तक त्रिपूर का विनाश ना हो गणिश उचित कह रहा है हामा गुरु शुक्राचारी की निग्रानी में उन्होंने त्रिलोग पर असुरों का अधिपत्य स्थापित करने का कुछ चक्र रचा है कि इससे पूर्व कि वो असुर सेना जीवित होकर सर्वत्र विनाश करें आपको उन्हों प्रिपूरा सुर्का वद करना ही होगा पिताश्री मुझे दिखाई दे रहा है त्रिपूर का नाश करने के लिए जो अनेवारे स्थिती है वो अभी उत्पन हो रही है स्वामी यदि अभी आपने विलम किया तो अगले सहस्त्र वर्षों तक त्रिपूर का नाश असंभव है सहस्त्र वर्षों तक असंभव हो जाएगा वो क्यों मा उत्र जब ब्रह्मदेव ने त्रिपूरा सुरो को सहच्ता से वर्दान दे दिया तो उन्होंने ब्रह्मदेव से कुछ और भी मांगा प्रभू मेरे भ्राताओं के इच्छा अनुसार हमें त्रिपूर का वर्दान देने की क्रपागर आपने हमें क्रतार्थ किया किन्तु मैं अभी भी संतुष्ट नहीं हूँ मेरी एक इच्छा अभिशेशे उसे भी पूर्ण करने की क्रपागर कहो वक्स कम लाक्षे क्या चाहते हो तो प्रभू मेरे भ्राता के इच्छा अनुसार मात्र महादेव ही तिरपूर का नाश कर सकते हैं किन्तु तब ही तब सहस्त्र वर्षों में हमारे तिरपूर के टीनोपूर एक सिधी रेखा में स्ठीर हो और जब शिवजी अपने एक ही बान हमारे तीनोपूरों पर प्रहार करें जो बान बान ना हो और वो बान उस धनुश से चले जो धनुश धनुश ना हो और महादेव ऐसा उस रत पर आरूड होकर करें जो रत रत ही ना हो प्रभू मात्रेशी अवस्थान क्रिपूर और हमारा विनाश संभव हो तथास्तु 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 अर्थात यहीं उच्छी तफसर है उनकी विनाश का अन्यथा तिर लोग पर उनका अधिपत्य स्थापित हो जाएगा और सरवत्र अधर्म का अंधिकार छाजाएगा जिनके मुख पर सदा मेरा ही नाम रहता है अपने उन अनन्य भक्तो पर मैं अपने अस्तर कैसे उठा पाऊंगा गनेश किन्तु आपके वो भक्त तो संपूर्ण संसार का अहित करने की यूजना बना रहे है पिता श्री आपके प्रति उनकी भक्ति धाल बनकर उनकी लक्षा कर रही है किन्तों की भक्ति की ढाल इतनी भी बलवान नहीं है पिताशी पुत्र तुम्हें जो भी उपाय करना है शीगर करना होगा क्योंकि तुर्पुर अब एक सीधी रेखा में शीगर आने वाले हैं और जितनी शीगर वो उस रेखा में आएंगे उतनी ही शीख्र उस रेखा से बाहर भी चले जाएंगे तुम्हारे पास कुछे पहर का समय है मा मुझे ग्यात है, समय कम है धर्म परायन जनों का विगन हरता हो तो अधर्मियों और पापियों का विगन करता भी तो हो कोई अनिश्ट नहीं होने दूँगा मैं किन्टो उसके लिए मुझे मामा जी की सहायता चाहिए होगी ये कैसा विगन है? अकस्मात ये अवरोध कैसे उपन हुआ? नहीं, मैं अपनी असुर सेना का निर्मान करके ही रहूंगा और इसके लिए मैं अपनी समस्त आसुरी शक्तियों का आवाहन कर इस कारे को पूर्ण और सफल करूंगा ये क्या, हमारी, हमारी उर्जया पुनक्षी नोरी, अर्थान, संका डविन ठला रहे हाँ, इंद्र देव त्रिपूर के एक रिखा में आने के पूर्व इस असुर सेना को जीविक करूंगा फिर त्रिपूर का कोई विनाश नहीं कर सकेगा हर हर महादेव हमें शीग्री त्रिपूर सुर को रोकना होगा इसे पूर्व की त्रिपूर सीधी रेखा में आकर सर्वत्र विनाश का कारण बने बाहरी आवरन को देखकर भीतर की सच्चाई को ग्यात नहीं किया जा सकता आवरन के भीतर छुपी सच्चाई को जानने का प्रयास करना चाहिए